फोर्थ ईयर तक जब आप सेवन्थ क्लास से आप कॉलेज के अंदर और कॉलेज से जॉब के अंदर जा रहे होते हैं, तो वो दोनों आदमी की प्रायोरिटी बहुत सिग्निफिकेंटली बदल रही होती है। क्या मैं चीज समझ में आ रही है? हो सकता है एक व्यक्ति बहुत ज्यादा लेजी हो, एक व्यक्ति बहुत ज्यादा पैशनेट एंड ड्रिवन हो, तो वहां पे गैप बनना स्टार्ट हो जाता है। तो ये जब चीजें हो रही होती है और ऐसे में समय आपने अगर खुद के करियर पे नहीं लगाया है तो हमें एक चोट पड़ सकती है। ऐसा नहीं है कि रिलेशनशिप्स गलत हैं, बहुत अच्छे होते हैं, पर राइट समय पे हर चीज अच्छी होती है। आपको फसल में पानी देना उसका एक समय होता है, फसल काटने का एक समय होता है, उसी प्रकार से करियर पहले बनाने का एक समय होता है, उसके बाद रिलेशनशिप्स। अगर आपको यह पता हो व्यक्ति की सबसे बड़ी नीड क्या है, आप उससे सब कुछ ले लो, रोटी कपड़ा पानी, तो सबसे पहले उसे पानी चाहिए, उसके बाद उसे खाना चाहिए, क्योंकि पानी नहीं पिएगा तीन दिन में मरेगा, खाना नहीं खाएगा तो मर जाएगा, डिपेंडिंग अपॉन उसके पास कितना फैट बचा हुआ है। और उसके बाद क्या चाहिए, एक शेल्टर चाहिए। शेल्टर के बाद उसे सिक्योरिटी चाहिए होती है कि मेरे को हर दिन खाना मिलता रहेगा, मेरे को और कोई जानवर वानवर आके तो नहीं खा देगा, कोई मार तो नहीं देगा। जैसे ही उसे सिक्योरिटी मिली उसके बाद वो फैमिली बनाता है। तो पहले आपको अपनी सिक्योरिटी बनानी है, उसके बाद हम प्रेम संबंध बना रहे होंगे। जब आप खुद अपने आप में फुलफिल्ड होंगे, और सिर्फ फाइनेंशियली नहीं मेंटली भी, आज के दिन ये बहुत जरूरी है, क्योंकि पुरानी चीजों को फॉलो कर नहीं सकते और एकदम वेस्टर्न से उठा नहीं सकते, एक आपको बैलेंस बनाना होगा। आपकी लाइफ में प्रायोरिटीज क्या है? डेढ़ सौ करोड़ की पॉपुलेशन हो रखी है, नए बच्चे किस लिए करने हैं? वैसे इस देश को काफी सारे आज के दिन नए बिजनेस चाहिए, तो क्यों ना एक नए बिजनेस को अपना बच्चा बना लिया जाए, क्यों ना आप दोनों उस चीज के ऊपर काम करना स्टार्ट करें, एक ऐसा विजन भी हम क्यों ना रखें। तो नई नई चीजें यार आपको सोचनी होंगी, अलग अलग किताबों से चीजें सीखोगे, लोगों से बात करोगे, ऐसे लोग जो कि आपके बैचमेट ना हो पर आपसे शायद पांच छह साल आगे हो, वो आपको एक बेटर एडवाइस दे सकते हैं जिन्होंने लाइफ में भी थोड़ा ठीक ठाक सक्सेसफुली कर रखा है। ठीक है, तो तब तक के लिए जनाब आई होप आपको काफी सारी चीजों ने हेल्प किया होगा। और मेरे जितने भी मजनू हैं जिन्हें लगता है भैया मेरी तो वही है, यही है मेरा लाइफ पार्टनर, और अभी मैंने अगर करियर पे ध्यान दिया तो मैं पढ़ाई भी नहीं कर पाऊंगा और वो भी चली जाएगी। जनाब जिसको जाना है वो तो जाएगा, ठीक है, आपके रोकने से कोई नहीं रुकेगा। आपके वहम है तो आप कोशिश करके देख लें, कुछ समय तक रुक सकता है पर एक पॉइंट के बाद नहीं, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे को मेंटल फाइनेंशियल जो सर्कमस्टेंस हैं, जो विजन्स हैं, वो आप हटा सकते हैं। पर जैसे ही आपके पेरेंट्स इन्वॉल्व होंगे एक समय के बाद, वो तो हर एक चीज को नापते हैं, हर एक छोटी से छोटी चीज को नापा जाएगा और वहां पे दिक्कतें काफी बार हो रही होती है। तो इसलिए मैं हमेशा से बोलता हूं अपने पेरेंट्स को भी इस प्रोसेस में थोड़ा-थोड़ा इन्वॉल्व करें। जैसे मैं क्या, क्या करता था, मैं इन चक्करों में ही नहीं पड़ता था, ठीक है। तो इसी के साथ जनाब आज का ये वीडियो।